नमुश्कार SBT News में आपका स्वागत हैं पेशे 7 नमंबर मंगलवार सुबह सबाद 6 वजे राजस्तान की बड़ी खबरे राजस्तान के CM अशोग घ्यलोत नहीं नामंकन दाखिल किया है नामंकन के शपत पत्र के मताबिक CM अशोग घ्यलोत की सालाना आए पड़ी है नामंकन पत्र में CM ने जौन करीदी है CM की आए 2022 में 25,74,000 हुई है 2018 में 20,88,000 थी CM की सालाना आए CM के पास मातर 20,000 रुपे नगत है उनकी पत्नी सुनीता घ्यलोत की पास भी मातर 10,000 रुपे नगत है CM के बैंक खातों में 1.93,000,000 रुपे जमा है पत्नी के नाम बैंक में 65,000,000 जमा है CM के पत्नी के पास करीब 23,000 और 900,000 चांदी है CM के पास 6,70,000 है CM की पत्नी के पास L.I.C. Data Steel के 6,63,000 रुपे के शेयर है CM के पास एक करोड 95 लाग की चल संपत्ती है पतनी के पास 86 लाग 72 लाग की चल संपत्ती है CM के पास विधान सभा का दिया हुआ एक आईफोन, एक म्यूजिक सिस्टम, दो फ्रिज, दो एसी, दो कलर टीवी, दो स्टील बुक अलमारी और तीन स्टील फाइल अलमारी है काले सिंद बान प्रोजक्त के मामले में केस का निप्टारा हो चुका है CM के अच्छा संपत्ती, जोदपूर के मंडोर में 23 विगा, पैत्रक खेती की जमीन 7 करोड बाजार मुले है मुडवा नागौर में पैत्रक फ्लाट में आधा हिस्सा, जोदपूर के महमंदिर के पैत्रक फ्लाट में आधा हिस्सा, बाजार कीमत 38, 55,000 रपे है दिल्ली के द्वारका में एक फ्लाट, जैपूर की मांसरोवर में शिप्रापत पर एक मकान है केंडे ग्रहमंत्या में 4 एक दिवसी दोरे पर आज मंगलवार को रायस्तान आएंगे और कुचामन, मकराना और परवसर विधान सभाशेत्र में भार्ते जन्ता पार्टी की प्रत्याशिएँ के समर्थन में आयो जित चुनावे जनसभाओं को सμबोधित करेंगे भाचपाफ सूत्रों की अनुसार शाहा, सुबह सबाग्छ, ग्यारा बज़े, नामा विधानसभाशेत्र के कुच्चामन हेलीकॉप्टर से पहुँचेंगे और जनजभा को सम्बोदित करेंगे, इसके बाद मकराना में दोपैर एक बज़े जनजभा को सम्बोदित करेंगे विदियाद में दपार धाई बजे एक चौपाल सभा को संबोधित करेंगे रासान के सीम अशो गहलोत ने सुमार को अपना नामांक का नजोदपूर की सरदार पुरा सीट से भर दिया है इस बीच कौंगरिस के रास्टे अध्यक्ष समेट तमाम दिगज नेता मौझूद रहे सीम अशो गहलोत का इस सीट पर कई सालों से दबदबा बरकरार है इससर पर कौंगरिस के प्रदीश अधिष म गोवन सिंग लोटास्ता ने सीम अशो गहलोत को लेकर बड़ा बैयान दिया है लोटास्तासान की जनता गहलोत जी को सुनना चाहती है बोले आप CM को सिर्फ जूदपूर में ही बांद कर मत रखो, इनको पूरे प्रदीश में प्रिचार करने दो नोटासरा ने CM गहलोत को जीत की अग्रिम बढ़ाई दी और कहा कि आप रिकॉर्ड मतों से जीतेंगे भारते दंड सहिता, दंड प्रक्रिया सहिता एवं एविडेंज एक की जगर लेने वाले तीन विधेकों को ग्रह मंत्रा लेकी संसदी कमिटी में एकसेप्ट कर लिया गया है इसके साथ ही विपक्षी सदस्यों ने भी अपनी असहमती वाले नोट भी समिट कर दिये हैं 27 अक्टूबर को हुई बैठक में कमिटी ने ड्राफ्ट रिपोर्ट को स्विकार नहीं किया था कुछ विपक्षी सदस्यों ने ड्राफ्ट पढ़ने के लिए और समय मांगा था कमिटी ने उनकी मांग मान ली थी मीडिया रिपोर्ट के अनसार ये बिल सोंवार की बैठक में मनजूर कर लिए भारत निर्वाचन आयोक की ओर से डुंगरपूर जिले में विधानसबा चुनाव की मौनिटरिंग के लिए नियुक्त दो समान्य एक पुलिस और एक व्यव परिवेक्षक डुंगरपूर पहुंचे परिवेक्षकों ने डुंगरपूर निर्वाचन में भाग से जुड़े अधिकारियों की बाठक लिए SBP कॉलिज का विजिट करते वे चुनावी तयारियों का जायसा लिया डुंगरपूर और आसपूर विधानसबा शेत्र के लिए समाने परिवेक्षक वरिस्ट आईएस अधिकारी डॉक्टर विजिन नामदेव सुर्यवेंची सागवड़ा और चौरासी विधानसबा शेत्र के लिए समाने परिवेक्षक लिंगराज पांडा पुलिस परिवेक्षक आईपेस वर्तिका कटियार और वेय परिवेक्षक मनोज राज कुपाल परिवेक्षक अपने दोरे के दोरान पहले दिन इंद्रा नगस्तित वेयर हाउस पहुंचे जहां नोने जिरा निर्वाचन अधिकारी लक्ष्मी नारायन मंत्री पुलिस अधिक्षक कुंदन कामरिया उप जिरा निर्वाचन अधिकारी हेमें इंद्र नागर की कर लिया है जिस समय एडी ने उन्हें अरेस्ट किया तब वे संग्रूर में कारेकरताओं के साथ बैठक कर रहे थे वे संग्रूर जिले की अमर गड़ सीड से विधायक हैं सो वार को शाम करीब साड़े पांच बजे एडी की टीम विधायका मेडिकल करवाने के लिए सिविल पहुच गई थी उनकी गिरफतारी 40 करोर रुपय के पुराने लिंदिन से चुड़े केस में हुई अतरिक्त पुलिस महानेदेशक सिविल राइड्स एवं एंटी हुमन ट्राफिकिंग स्मीता श्रिवास्तव ने जयापूर में पुलिस मुख्याले में आयोजी समारों में साथ पलिस अधिकारियों जवानों और कार्मिको को डीजी पी डिस्क प्रदान कर सम्मानित किया एडीजी श्रिवास्तव ने डीजी पी डिस्क से सम्मानित होने वाले सभी पलिस अधिकारियों और कार्मिको को बधाई दी और भविशी में भी उतक्रस्ट कारे करते रहने का अभान किया स्मीता श्रीवास्तम ने अतरिकत पलिस अदिक्षक दिनेश कुमार अगरवार पलिस निरिखषक ममता मीना नीजी सहाइक चरंजीत आहुजा सहाइक अपने रिखषक सामरमल कॉंस्टेबल सुरीश यादव कॉंस्टेबल जियोती बाला साहू और कनेस्ट सहाय ग्यान चंतकुमामद को डीजी पे डिस्क एवं प्रशस्ती रोल प्रदान कर सम्मानित किया भारते सेना के बॉर्डर रोड और्गनाइजेशन इस उमार को अमरनाद गुफा तक गाड़ियों का काफिला पहुँचा दिया ये पहला मौका है जब अब बरनाद गुफा तक गाड़िया पहुँच सकी है लोकल मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक पवित्रा बरनाद गुफा तक सड़क को चोड़ा करने का काम पूरा कर लिया गया है आम आदमी पार्टे के नेता और दिली सरकार के पूरू मंत्री सती इंडर जएन की रेगुलर जमानत पर सोंवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई कोर्ट ने जएन के अंतरिम राहा जारी रखते हुए मामले पर सुनवाई 24 नमबर तक टाल दी है मनी लाडरिंग से जड़े इंडर मामले में सुनवाई करते हुए जस्टिस एस बोपन्ना और जस्टिस बिलामत्रिवेदी की बेंच ने इस पर सुनवाई की 26 माई को कोर्ट ने जैन को सुशर्ट 6 हफते की अंतरिम जमानत दी थी कोर्ट ने कहा था कि सर्टेंडर मीडिया से बात नहीं करेंगे और बिना पर्मिशन दिल्ली नहीं छोड़ेंगे इसके बाद 9 अक्टूबर को सुनवाई में कोर्ट ने अंतरिम जमानत 18 अक्टूबर तक बढ़ा दी थी जैपूर में मानव सिवा ट्रस्ट राजिस्थान और कस्टे लीनो आई फांडेशन के सैंक्ट तत्वधान में सुमवार को नेत्रों की सुरक्षा के लिए लोगों को जागरुक करने के लिए रैली का आयोजन महापूरा से नियोटा तक किया गया इस जन्द जागरुक्ता रैली में विभिन स्कूल कॉलेज विश्विद्याले के तीन सोसे अधिक विद्यार्थियों ने हिस्सा लिया दिपावले के तेवार को देखते हुए जालावार जिले में खादेवी भाग की और से चुलाई जा रहे अभियान के तहत सोंवार को खानपूर में एक दरजन पतिस्ठानों का निरिक्शन किया गया इस वरान टीम ने मावा और मावे से बनी मिठाईयों के तीन सैंपल लिए मिठाईयों में काजु कतली गुलाव जाओन मिल केक के सैंपल लेने के साथ है एक रेस्टोरेंट से खराब और बदबुदार करीब 10 किलोग्राम जलेबी को नस्ट करवाए गया भारते क्रिकेट टीम के बॉलर आवेश खान अजमेर पहुंचे खान ने विश्व प्रिसिद ख्वाजा मुहिन दिन चिष्टी की दरगाह में जियारत की इसके साथ ही उन्होंने इंडिया की टीम वर्ल्ड कप जीते से लेकर दूआ मांगी समवार को भारते क्रिकेट टीम के बॉलर आवेश खान अपने परिवार सेथ खाजा मुहिन दिन चिष्टी की दरगाह में जियारत करने पहुंचे थे दरगाह की खादिम सेथ असगर अली ने दरगाह जियारत करवाई दरगा हमें ज्यारत कर खान ने देश और अपने परिवार की काम्याबी और इंडिया की टीम वर्ल्ड कप जीते इसे लेकर दूआ मांगे रास्तान के राज़ाने जैपर में अभुगता संग द्वारा आयो जित उफार सहकार दी पोर्टसब मेले में शिवकाशी के ग्रिन पटाखों में सार से 75 प्रतिशे तक की छूट दी जा रही है अभुगता संग के महा प्रबंदा कर राज़ेंदर सिंग ने बताए कि भवाने सिंग रोड से दनव जीवन सहकारी बाजार में आयो जित ये मेला ग्यारा नौमबर तक सुबह ग्यारा बज़े से रात के नौ बज़े तक आयो जित किया जाएगा मेले में MMTC, PAM के सोने और चांदी के सिक्के उचित मुले पर उभुगताओं को उपलब्द कराए जा रहे हैं मेले की माध्यम से दिपावली सीजन पर उभुगताओं को एक हिचत के नीचे आवशिक समगरी उपलब्द कराने का प्रयास किया जा रहा है दिली एंसिया समय सोंवा शाम चार बच कर अठारा मिनट पर उत्तर भारत के कई हिस्सों में भुकम के जटके महसूस किये गए नैशनल सेंटर फोर्स इसमलोजी के अनुसार नेपाल में रियक्टर पहमाने पर 5.6 तिवरता का भुकम पाया आगामी डायस्तान विधानसबा चुनाओं को लेकर आखिर कांगर्स पार्टी ने रवियार देश्याम अपने सात्वी सुची जारी करती जिसमें चाक्सु विधानसबा शेत्र से एक बार फिर मौजूता विधायक वेद प्रकाश सौलंकी पर भरोसर जताते हुए प्रत्याशी बनाया गया है सुत्रों के अनुसार काफी लंबी खिंस्तान के बाद सौलंकी का नाम फाइनल हुआ तो फिलाल इस परेटिल में इतना ही फिर हाजर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ